देखिए ये हमारे पास एक टीवी आया है जिसमें प्रॉब्लम है कि डिस्प्ले नहीं चलता है। तो देखिए क्या है, देखते हैं। और ये देखिए यहाँ पर ये बैकलाइट जल गया है, बैकलाइट जल गया है। तो अब देखते हैं टीवी ऑन होता है या नहीं होता है, क्या कस्टमर का कहना सही है या नहीं, ये देखते हैं आगे। ये ये देखिए ये पूरा सचमुच ब्लैंक आ रहा है पूरा डिस्प्ले। तो इसमें बैकलाइट जल रहा है तो टीवी तो ऑन है, टीवी ऑन है और डिस्प्ले का ही फॉल्ट है। ये कंफर्म है अब कि डिस्प्ले का फॉल्ट है। तो चलिए अब इसको देखिए, थोड़ा थोड़ा एकदम ब्लू ब्लू जैसा आ रहा है। नीचे से देखिए वो डिस्प्ले में पूरा ब्लू ब्लू जैसा आ रहा है, पर पिक्चर कुछ नहीं आ रहा है, पूरा ब्लैंक है डिस्प्ले। तो आइए देखते हैं क्या है इसमें। हम्म, यहाँ पर देखेंगे कि हम 12 वोल्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है। पैनल वीसीसी ये आ रहा है 12 वोल्ट। देखिए ये 12 वोल्ट पूरा सही है, ये 12 वोल्ट आ रहा है। और अब देखेंगे आगे और भी सारे वोल्टेज बन रहे हैं या नहीं बन रहे। ये 12 वोल्ट आ रहा है। अब देखते हैं आगे। यहाँ पर यहाँ पर vgh है, we on, we on को vgh कहते हैं। तो ये vgh वोल्टेज देखते हैं कि vgh वोल्टेज बन रहा है या नहीं बन रहा है। ये देखिए यहाँ पर vgh वोल्टेज एक परसेंट भी नहीं बन रहा है, थोड़ा ही vgh वोल्टेज नहीं बन रहा है। तो ये ये सचमुच ये डिस्प्ले का फॉल्ट है। vgh बनना चाहिए था डिस्प्ले फिगर आने के लिए। डिस्प्ले ये यहाँ पर 1.8 आना चाहिए। देखिए हाँ, ये 1.8 सही है एकदम, ये 1.8 सही है। और अब देखते हैं कि avdd बन रहा है या नहीं बन रहा है। ये तो बन रहा है, avdd, avdd भी नहीं बन रहा है, पूरा एकदम जीरो है avdd भी। हम्म, देखते हैं फिर इधर, नहीं कुछ भी नहीं, जीरो, पूरा जीरो। तो अब तो अब क्या करना है देख लेते हैं। यहाँ पर 3.3 वोल्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है। 3.3 वोल्ट, ये देखिए ये 3.3 वोल्ट सही आ रहा है, बाकी vgh और avdd नहीं आ रहा है। तो इसमें हमें लग रहा है कि CKV track cutting method को अपनाना होगा। तो देखिए यहाँ पर CKV track है, इस साइड है ट्रैक, ये सही से जूम, यहाँ पर ये है और इस साइड भी है। अगर एक साइड कट करने से नहीं सही होता है तो उसको ज्वाइंट करके फिर दूसरे साइड का कट करना पड़ता है। तो आइए देखते हैं, इधर भी है। तो इसमें हम एक ही लाइन कट करेंगे, एक ही ट्रैक कट करेंगे और हमारा प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाएगा। तो आइए देखते हैं कौन सा ट्रैक कट करना है। देखिए यहाँ पर हमने ट्रैक कट कर दिया है और ये देख रहे हैं एक ट्रैक कट किया हुआ एकदम अच्छे से नज़र आ रहा है। तो इस ट्रैक को कट कर दिए हैं और अब देखेंगे कि हमारा टीवी में वोल्टेज आया है या नहीं आया। देखेंगे, देख लीजिए एक ट्रैक कट किए हम। तो अब वोल्टेज मेजर करते हैं, चेक करते हैं वोल्टेज आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो अब यहाँ पर वी वन पर चेक कर रहे हैं, V one, V one V G H, ये, ये देखिए तैंतीस वोल्ट vgh आ गया, जो कि आना चाहिए था, वो तीस से तैंतीस वोल्ट तक आ गया है। छब्बीस से तैंतीस वोल्ट तक ऐसी इसी रेंज में रहता है वोल्टेज vgh, छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस। तो ये avdd भी हमारा बन गया है। avdd देखिए, avdd भी हमारा चौदह वोल्ट बन गया है। तो अब, उम, पिक्चर आ जाना चाहिए, हमें लग रहा है पिक्चर आ जाना चाहिए। तो अब देखते हैं टीवी, देखते हैं पिक्चर आ गया या नहीं आ गया, क्योंकि vgh बन गया तो हमें लग रहा है अब आ जाना चाहिए टीवी पिक्चर। ये देखिए, देखते हैं, ये देखिए पिक्चर आ गया है, एकदम बढ़िया चल रहा है। तो हमें पता होना चाहिए कि कौन से ट्रैक को कट करना है, तो, तो बनना ही बनना है टीवी। अभी हमने एक ट्रैक को कट किया था और देखिए ये रिजल्ट आपके सामने है, कैसे चल रहा है टीवी। अभी पूरा ब्लैंक दिख रहा था, पूरा पिक्चर आपके सामने। ये देखिए एकदम अच्छे से पिक्चर आ गया है। तो ये सारे इस पैनल में ऐसा प्रॉब्लम आता है कि ब्लैंक हो जाता है। बहुत सारे मैंने ऐसे पैनल में देखा है कि डिस्प्ले ब्लैंक का प्रॉब्लम आता है। तो इसी तरह इसको ठीक करते हैं।